अलो दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट इस इस एक से अपने फोन को किसी फ्लैट सर्फेस पर रख लेंगे ठीक है इस पर कमपनी की दोरा एक प्लास्टिक फिल्म देवी होगी उसको आपको उखाड के हटा देना है याद रखिए वो टेंपर ग्लास नहीं है उससे आपके फो प्रोटेक्शन नहीं मिलने वाला है वो दो-चार-दस दिन एक महीना में आपका उखड जाएगा ठीक है आपको चाहिए एक पॉफेक्ट टेंपर्ड ग्लास और क्यूंकि आपका डिस्पले कर्व है तो इसके लिए नॉर्मल टेंपर्ड ग्लास नहीं आता है यूवी टें इन दोनों चीज़ों का खास इस्तमाल यहां पर होने वाला है सबसे पहले इस पाउच को खोल लेता है इसके अंदर से यहां पर दो-तीन तर्था के निकलते हैं ठीक है सबसे पहले आपको वेट वाइब निकलेगा वेट वायब से यानि कि यह गीला होगा बायचांस अकर सूखा निकल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा सा पानी या कॉलीन कुछ भी लगा दो बस तेल बगएरा मत लगाना ठीक है और इससे अपने फोन के स्क्रीन को बढ़ियां से रब करके साफ कर दीजिए अगर आपका फोन नया है तो जादा साफ करनी के जरुवत नहीं है पुराना है तो फिर जादा साफ करना पड़ेगा क्योंकि अगर डस्ट वस्ट रहेगा तो ठीक तरीके से यूवी टेंपर ग्लास जो है वो फिट नहीं हो पाएगा उसके बाद जो है यहाँ पर आपको डस्ट स्टीकर छोटे-छोटे अब्जॉर्वर मिलते हैं इसको आप अपने फोन के उपर में और नीचे में लगा दोगे जहाँ पर के स्पीकर के होल होंगे ठीक है जो भी होल होगा उस पर लगा देना क्योंकि बहुत सारे लोगों का शिकायत आता है कि भाई UV टमपर लगाने के बाद आवाज कमा रही है कम जा रही है तो यह उसको फिक्स करने के लिए है ठीक है तो यहाँ पर हमारा उपर में जो है छेट था तो हमने वहाँ उपर लगा लिया नीचे में हमने नहीं लगाया एक बार और बढ़ियां से पोच लेते हैं उसके बाद आप याद रखिए UV टमपर क्लास के पीछे एक फिल्म होगी पतली सी उसको आप फोन से थोड़ा हटा के रिमूफ कीजिएगा ठीक है क्योंकि फोन पे अगर लगा के रिमूफ करोगे तो हो सकता है कि उससे कुछ डस्ट गिर जाए फोन के उपर अब जो हमारी ग्लू की बोटल थी उसको अपने फोन के स्क्रीन पे आप डालिएगा ठीक है डालने के बाद देखिएगा कि वो बायाद आया तो नहीं भाग रहा है अगर वो बायाद आया भाग रहा है खुछ से तो मतलब कि आपका फोन एकदम सही फ्लैट सर्फेस पे नहीं रखावाए ठीक है फुल वोटल ग्लू मट डालिएगा उतना का जरूरत नहीं है आधा से थोड़ा जादा डालिएगा जितना के आप देख सकते हैं मैंने डाला क्योंकि ज्यादा डालोगे सूखने में बहुत टाइम बरबाद होगा और उस टाइम में हो सकता है कि वो साइट से निकल के आपके स्पीकर ग्रिल्स के अंदर चला जाए स्पीकर का होल या माइक्रोफोन का होल वो आपको अलर्ट रहना है ठीक है और उसको बायाद आया फेरना नहीं है ठीक है एक बार आपने UV टेंपर डिस्पले पर रख दिया फिर आपको उसको उखाड़ना नहीं है ठीक है नॉर्मल टेंपर ग्लास में हम लोग उखाड़के दोबारा लगा देते हैं अगर आपको लगता है कि जरौँ सा टेंपर ग्लास उपर नीचे हो गया है तो एक फिंगर रखके उसको जरा सा उपर जरा सा नीचे की तरफ आप हिला देने जैसा कि आप देख सकते हैं मैं याँ पे कर रहा हूँ वैसा करने से क्या होगा सारा का सारा air particle automatic निकल जाएगा देख सकते हैं आप मैं हलके हलके इसको हिला रहा हूं जिससे के हमारा air का particle जो भी है वो निकल गया आप देख सकते हैं हो गया पूरा complete अब इसके बाद आपको इसको सूखने के लिए छोड़ना है लेकिन ऐसे नहीं छ problem होती है ऐसा कुछ नहीं है easily remove भी हो जाता है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अब आपको UV light के उपर continuously 10-15 मिनट के लिए मारनी है अब यह आपके उपर है आप UV light 10 मिनट मारो 15 मिनट मारो जब तक ना सूख जाए तक मारते रहना ठीक है प्लस थोड़ा 10 मिनट UV light मारने के बाद 10 मिनट आप इसको धूप में रख दो या 5 मिनट धूप में रख दो बहुत जल्दी सूख जाएगा क्योंकि धूप से भी UV light निकलती है ठीक है यहाँ पर जैसा कि हम कर रहे है उपर नीचे उपर नीचे इसी तरह आपको अपलाई करना है और tempered glass जब आपका पूरा fix हो जा तो वो जो हमने sticker लगाया था नीचे में उपर साइड में उसको remove कर दें UV tempered लगाने के बात कुछ इस तरह के लूक आ रहा है देख के पता ही नहीं चलेगा कि UV tempered glass लगा है इस तरह के से आप घर बैठे खुद से अपलाई कर सकते हैं